बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं करिश्मा कौशिक और आप सभी दर्शकों का astro tak चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। astro tak को आप सब देख सकते हैं फेसबुक और यूट्यूब से, तो फेसबुक पे लाइक कमेंट शेयर फॉलो जरूर करें। यूट्यूब पे बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब करना ना भूलें। वहीं पे आपके मन में यदि किसी भी प्रकार का प्रश्न है तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं www.astrotak.com पे लॉग ऑन करके। यहाँ पर जुड़ करके पूछ सकते हैं प्रश्न कॉल के द्वारा भी, और साथ ही साथ अपना प्रश्न आप मुझे लिखकर भी भेज सकते हैं। आज है 10 मार्च 2022, दिन है बृहस्पतिवार का। आज है श्री दुर्गा व्रत, दुर्गा अष्टमी और साथ साथ आज से आरंभ हो रहे हैं होलाष्टक। देखा जाए तो होलाष्टक का जो समय होता है, लगभग ये जो समय आता है होली से 8 दिन पहले आता है। इन दिनों पे हर तरह के मांगलिक कार्य जो है वो बंद हो जाते हैं, किसी भी प्रकार के मांगलिक कार्य इन दिनों नहीं किए जाते हैं। ऐसा कहा जाता है कि जो ग्रह होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा क्रूर हो जाते हैं, उजागर हो जाते हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं दुर्घटना होना या जीवन में अत्यधिक परेशानी आना संभावना बन जाती है। तो इसीलिए अपने आप को, अपने मन को शांत रख के इस दौरान चलना चाहिए। वहीं पे जिस समय पर होली का दहन होता है, यानी छोटी होली पे होलाष्टक समाप्त हो जाते हैं, अगले दिन दुल्हंडी वाले दिन हम रंगों भरी होली खेलते हैं और साथ साथ रंगों से मधुर प्रेम भी बिखेरते हैं। चलिए बात करेंगे आज के पंचांग की। आज है फागुन मास के शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि और वहीं पे ये तिथि जो लगी है ये 10 मार्च आधी रात्रि यानी 9 मार्च की हम कह सकते हैं रात्रि काल में या 10 मार्च की सुबह दो बज के सत्तावन मिनट पे लग चुकी है। इसके अलावा ये जो समाप्त होगी तिथि 11 मार्च सुबह पाँच बज के चौंतीस मिनट पे ये समाप्त होगी। इसके अलावा जो पाँच बज के चौंतीस मिनट पे समाप्त होगी, इसके बाद जो है नवमी तिथि आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र रोहिणी नक्षत्र रहेगा सुबह साढ़े ग्यारह बजे तक। इसके बाद मृगशीर्ष नक्षत्र जो है आरंभ हो जाएगा। राहुकाल दोपहर का रहेगा, समय रहेगा दो बज के पाँच मिनट से लेकर के तीन बज के तैंतीस मिनट तक का। चंद्रमा सारा दिन वृषभ राशि में गोचर करेंगे। ग्यारह मार्च लग चुकी होगी, यानी लगभग देखा जाए तो 10 मार्च की रात्रि, 11 मार्च की सुबह एक बज के तीन मिनट पे मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो कैसा रहेगा आज का दिन, क्या कुछ खास उपाय आज आपको करने हैं, इस विषय पे चर्चा करेंगे और साथ ही साथ जानेंगे आज की लकी टिप। चलिए बात करेंगे हर बार की तरह प्रथम राशि यानी मेष राशि के जातकों की। मेष राशि के लिए कार्ड्स आ रहे हैं थ्री ऑफ पेंटिकल्स, वहीं पे कार्ड आया है एट ऑफ पेंटिकल्स और साथ साथ पेज ऑफ पेंटिकल्स। तीनों ही पेंटिकल्स कार्ड आए हैं। दिन बहुत अच्छा रहेगा आज आपका। और इसके साथ साथ देखा जाए तो आज पैसों की नई शुरुआत हो सकती है, मगर वहीं पे पैसों को लेकर के लापरवाह भी हो सकते हैं। रुका हुआ धन वापस आने की संभावना है, थोड़ा सा ध्यान रख करके चलिए। अगर पैसा आ रहा है तो उसको नष्ट ना करें, बर्बाद ना करें, नहीं तो आगे चल के फाइनेंशियल इश्यूज आप लोगों को आ सकते हैं। मेष राशि के जातकों के लिए उपाय क्या रहेगा आज के दिन? माता की पूजा करें, माता को लाल चुनरी भेंट जरूर करें। बात करेंगे अगली राशि वृषभ राशि के जातकों की। वृषभ राशि के लिए कार्ड्स आए हैं एट ऑफ कप्स, वहीं पे कार्ड आया है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स और कार्ड आया है सिक्स ऑफ सॉर्ड्स का। देखा जाए तो आज ट्रैवलिंग का दिन है, कहीं पे घूमने फिरने यात्राओं पे जा सकते हैं। इमोशनली थोड़ा स्ट्रेस्ड आउट रहेंगे, मानसिक तनाव आज के दिन हो सकता है। आज के दिन आप लोग अगर नौकरी से जुड़े हुए हैं या सरकारी नौकरी से जुड़े हुए हैं तो कोई खुशखबरी मिल सकती है। आपके लिए उपाय क्या सही रहेगा? वृषभ राशि के जातकों के लिए उपाय सही रहेगा यदि आज के दिन आप माता को किसी भी तरह के चांदी की वस्तु भेंट करें तो लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे मिथुन राशि के जातकों की। मिथुन राशि के लिए कार्ड्स बहुत अच्छे आ रहे हैं। Two of cups, king of swords और टेम्परेंस कार्ड आ रहा है। आज का दिन काफी हद तक अच्छा जाएगा आप लोगों का और हर एक चीज को आज बैलेंस करके चलेंगे। अपने प्रेमी की एनर्जीज अपने साथ बैलेंस करके चलेंगे। बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग आपके बीच में आज के दिन बनी रहेगी। वहीं पे जो लोग सिंगल हैं उन लोगों को उनका जीवन साथी मिल सकता है। अगर आप रिश्ता ढूंढ रहे हैं तो आज का दिन बहुत शुभ है, हो सकता है आपके योग्य वर या वधु आपको मिल जाए। मिथुन राशि के जातकों के लिए उपाय क्या रहेगा? आज के दिन आप दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे कर्क राशि के जातकों की। कर्क राशि के लिए कार्ड्स आए हैं फाइव ऑफ पेंटिकल्स, वहीं पे four of pentacles, nine of cups card आया है। आज का दिन काफी हद तक अच्छा रहेगा, कोई विश पूरी हो सकती है। इसके अलावा धन के मामलों में थोड़ा सा कंजूसी बरतने की संभावना है। वहीं पे स्वास्थ्य का ध्यान रख के चलिएगा क्योंकि स्वास्थ्य पे आज के दिन धन खर्चा हो सकता है। कर्क राशि के जातकों के लिए उपाय क्या रहेगा? कर्क राशि के जातकों के लिए बेहतर रहेगा यदि आज के दिन आप माता को लाल चूड़ियां अर्पित करें। बात करेंगे सिंह राशि के जातकों की। सिंह राशि के लिए कार्ड्स आए हैं नाइन ऑफ वॉन्ड्स कार्ड आया है, पेज ऑफ कप्स कार्ड आया है, टेन ऑफ कप्स कार्ड आया है। आज का दिन परिवार को लेकर के अच्छा रहेगा। इसके साथ साथ परिवार में कोई अगर मामला उलझ रहा था तो वो सुलझेगा, मगर वहीं पे प्रेम को लेकर के थोड़ा लापरवाह हो सकते हैं। इसके अलावा काम के प्रति एफर्ट्स ज़्यादा लगाने पड़ेंगे। हो सकता है आपको लगे कि मेहनत आप जितनी कर रहे हो उतना पर्याप्त फल आपको नहीं मिल रहा है, तो इसके लिए थोड़ा सा पेशेंस रखने बहुत ज़रूरी है। सिंह राशि के जातकों के लिए बेहतर रहेगा आज के दिन आप गुड़ का दान करें, लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे अगली राशि कन्या राशि के जातकों की। कन्या राशि के लिए कार्ड्स आए हैं फाइव ऑफ कप्स, वहीं पे टू ऑफ वॉन्ड्स और द हर्मिट कार्ड आया है। आज किसी भी तरह से इमोशनल होने से बचना है, किसी भी व्यक्ति को अननेसेसरी एडवाइस देने से बचना है। जो लोग अब्रॉड के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। कन्या राशि के जातकों के लिए बेहतर रहेगा आज के दिन माता को पान अर्पित करें, लाभ प्राप्त में होगा। बात करेंगे तुला राशि के जातकों की। तुला राशि के लिए कार्ड्स आ रहे हैं द मैजिशियन, हाई प्रिस्टेस और फाइव ऑफ सॉर्ड्स। आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा, मगर कुछ अपनी मनमर्जी की वजह से आप अपने लोगों का दिल दुखा सकते हैं। स्पेशली कोई अगर महिला आपके जीवन में बहुत क्लोज है, आपकी माता है, बहन है या आपके स्पाउस है, तो उनका आप आज के दिन दिल दुखा सकते हैं। इसलिए अपनी मनमर्जी ना करने की बजाय थोड़ा सा सपोर्ट करके चले, ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज कोई खुशखबरी आप लोगों को मिल सकती है।
पैसों से संबंधित जो परेशानी है वो आज के दिन सॉल्व आउट होगी। तुला राशि के जातकों के लिए उपाय कैसे ही रहेगा? यदि आज के दिन आप लोग माता को इत्र अर्पित करें तो लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे वृश्चिक राशि के जातकों की। वृश्चिक राशि के लिए कार्ड आए हैं, डेथ कार्ड आया है, सिक्स ऑफ कप्स कार्ड आया है और साथ साथ कार्ड आया है सेवन ऑफ पेंटिकल्स का। आज का दिन काफी हद तक अच्छा जाएगा। कोई नई चीज शुरू हो सकती है। उपहार लेन देन का समय है, मगर धन को खर्चा करने का सही समय नहीं है। धन अगर खर्चा करेंगे तो नुकसान आपको होगा और उसका आपको परिणाम भी सही प्राप्त नहीं होगा। आज के दिन माता को श्रृंगार का सामान भेंट करें, लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे धनु राशि के जातकों की। धनु राशि के लिए कार्ड्स आए हैं, डेविल कार्ड आया है, टेन ऑफ वॉन्ड्स कार्ड आया है, किंग ऑफ वॉन्ड्स कार्ड आया है। आज के दिन कार्य क्षेत्र में मेहनत करने की बहुत अधिक आवश्यकता है। किसी थर्ड पर्सन का इन्फ्लुएंस रह सकता है या कोई व्यक्ति, स्पेशली आपके जो ऑफिस में कलीग है उनसे बच के रहना है, क्योंकि कोई ना कोई व्यक्ति आज आपको टीज कर सकता है, छेड़ सकता है, आपको कहीं ना कहीं परेशानी दे सकता है। तो उन सब चीज़ों से आपको बच करके रहना है। आप लोगों के लिए क्या बेहतर रहेगा? आज के दिन माता को पीली चुनरी अर्पित करें, लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे मकर राशि के जातकों की। मकर राशि के लिए कार्ड्स आए हैं queen of cups, three of swords, ace of pentacles. आज पैसों से संबंधित मामलों में लाभ प्राप्त होगा, मगर हो सकता है जो आप सोच के बैठे हो, जो आपकी जो आपकी एक्सपेक्टेशंस हो, उस पर आप ना उतर पाए, तो थोड़ा सा आप निराश हो सकते हैं। वहीं पे इमोशनल होकर के किसी भी तरह का डिसीजन आज के दिन नहीं लेना है। मकर राशि के जातकों के लिए बेहतर रहेगा यदि आज के दिन चांदी की बिछिया माता को अर्पित करें। बात करेंगे कुंभ राशि के जातकों की। कुंभ राशि के लिए कार्ड्स आए हैं टू ऑफ सॉर्ड्स, वहीं पे फोर ऑफ कप्स और साथ साथ कार्ड आया है नाइट ऑफ सॉर्ड्स का। आप लोगों के लिए भागदौड़ भरा दिन रहेगा, मगर फिर भी जो चीज़ें आप चाहते होंगे या जिन चीज़ों के लिए आप भागदौड़ कर रहे होंगे, जो काम आप कर रहे होंगे, हो सकता है वो सारे काम आज आपके पूरे ना हों, जिसकी वजह से आप थोड़ा निराश हो सकते हैं। तो इसलिए धैर्य रख के चलना है। कोई अगर आपको हेल्प कर रहा है तो उस बंदे की हेल्प लेनी है उस व्यक्ति की। आपके लिए उपाय क्या सही रहेगा? आपके लिए बेहतर रहेगा आप यदि आज के दिन काली माता को नींबू की माला अर्पित करें तो लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे अंतिम राशि यानी मीन राशि के जातकों की। मीन राशि के लिए कार्ड्स आए हैं the tower, two of pentacles और नाइट ऑफ पेंटिकल्स। धन राशि आज के दिन आपको लाभ प्राप्त हो सकता है। धन राशि को लेकर के धन में स्थिरता आएगी, जो फ्लो है, इनकम ऑफ सोर्स है, वो आज के दिन दुगना हो सकता है। हर चीज को संभल करके चलना है, नहीं तो आने वाले समय में सडन डाउनफॉल आपको फेस करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य का आज के दिन ध्यान रख करके चले, मानसिक तनाव उत्पन्न हो सकता है। मीन राशि के जातकों के लिए क्या सही रहेगा? आपके लिए बेहतर रहेगा दुर्गा सप्तशती का पाठ करना लाभकारी साबित होगा। चलिए बात करेंगे अंतिम में टिप ऑफ द डे की। होलाष्टक आरंभ हो चुके हैं। वैसे भी किसी प्रकार का मांगलिक कार्य तो कर नहीं सकते, मगर हम उपाय जरूर कर सकते हैं। करना क्या है, आज के दिन पीपल के वृक्ष के नीचे जाकर के एक चौमुखी दीपक जलाएं। चौमुखी दीपक के इर्द गिर्द जो है एक नींबू ले, उसकी चार फाड़ी करें और हर एक मुखी दीपक की बाती के साथ हर एक नींबू को रखाएं।
ऐसा करने से आपके घर के जो कष्ट हैं वो समाप्त हो जाएंगे और साथ साथ अगर किसी बुरी नज़र का साया है तो वो भी समाप्त होगा। फिलहाल के लिए आप सभी दर्शकों से लूंगी इजाज़त। देखते रहिए करिश्मा के करिश्माई पत्ते केवल astro tak पे। नमस्कार, जय श्री राधे।